महिलाओं के लिए असुरक्षित सरकार भाजपा सरकार। महिलाओं के लिए असुरक्षित सरकार भाजपा सरकार। नमस्कार, मैं नूरजहां और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ. जिस तरीके से दो महीने पहले हुई घटना पे अगर हम नज़र डालें तो बीएचयू आईआईटी की एक घटना है, एक लड़की के साथ गैंग रेप किया गया और उस लड़की के साथ जो गैंग रेप हुआ है, जो तीन साथियों ने मिलकर ये गैंग रेप किया है, वो बताए जा रहे हैं कि वो बीजेपी के IT cell में काम करते थे। जिस तरीके से जो भाजपा सरकार महिलाओं के लिए दावे करती है कि वह सुरक्षित सरकार है और साथ ही साथ ये नारा देती है कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, और वही सरकार महिलाओं के लिए खतरा बनती हुई नजर आ रही है। आप चाहे बीजेपी का इतिहास उठा के देख लें कि बृजभूषण सिंह, उसके ऊपर यौन उत्पीड़न के आरोप हैं, जिस तरीके से और भी जो उनके सांसद हैं उन पे भी आरोप लगातार बताए जा रहे हैं। और हद तो तब हो जाती है कि जब ये लोग महिलाओं के लिए असुरक्षित नजर आते हैं और फिर यही सरकार उन पे कोई कार्रवाई नहीं करती है। लेकिन सवाल ये उठता है कि दो महीने बाद ही क्यों ये लोग पकड़े गए? जिस तरीके से लोकसभा चुनाव नज़दीक हैं तो बीजेपी चाह रही है कि महिलाओं के वोट भी उनके हाथ में आ जाए, तो दो महीने बाद ही क्यों, इतना समय क्यों लगता है भाजपा सरकार को? जिस तरीके से दो महीने पहले बनारस में आईआईटी, बी, बीएचयू आईआईटी में जो ये घटना हुई है, उसमें ये बताया जा रहा है कि ये जो तीन लड़के थे ये रोज़ रात को शराब पी के ऐसे ही तलाश में निकलते थे और उन्हें पता था कि हर रात ये लड़की उधर से ही गुजरेगी, तो उन्होंने मिलकर उसका गैंग रेप किया जिस तरीके से, और साथ ही साथ एमएमएस बनाया और वायरल भी किया। उसके बाद भी बीजेपी जो सरकार है, भाजपा सरकार जो सत्ते पे बैठी है, अभी तक उसके लिए कोई कार्रवाई नहीं की थी। घटना के पाँच दिन बाद ही पीड़ित महिला ने आरोपी की पहचान कर ली, लेकिन उसके बाद भी पुलिस ने कोई कार्रवाई नहीं की। सवाल यही उठ रहा है कि जब पहचान कर ली थी, आरोपी का पता लगा लिया गया था, तो अभी तक उनको क्यों नहीं पकड़ा गया था? दो महीने के बाद ही क्यों पकड़ा गया? जिस तरीके से आईटी सेल में ये काम करने वाले बीजेपी के सांसद बताए जा रहे हैं, तमाम बड़े नेताओं के साथ फोटो खींची है, योगी के साथ, MODI के साथ और भी तमाम नेताओं के साथ, क्योंकि ये बीजेपी के आईटी सेल में काम करते थे। जिस तरीके से गैंगरेप के जो तीनों आरोपी हैं, पहला नाम है कुणाल पांडे जो संयोजक था बीजेपी आईटी सेल वाराणसी महानगर, दूसरे का नाम, नाम था सक्षम पटेल, तीसरा था आनंद उर्फ अभिषेक चौहान। ये तीनों बीजेपी के आईटी सेल में काम करते थे। हर वो घटना बीजेपी से ही क्यों जुड़ी होती है? बीजेपी इतने वादे करती है कि महिलाओं की सुरक्षा में हम ध्यान देंगे, आरक्षण देंगे, दो हज़ार उनतीस तक आरक्षण दिया जाएगा, उसके बाद भी बीजेपी के सत्ता पे बैठने होने पर ही महिलाओं के साथ ऐसी दुर्घटना क्यों नजर आती है? तो किस तरीके से बीजेपी के सांसद विधायक की सरेआम गुंडागर्दी चल रही है, चाहे आप मणिपुर की घटना उठा ले, मणिपुर में किस तरीके से महिलाओं का नरसंहार हुआ और चार महीने बाद पता चलता है कि महिलाओं का नरसंहार हुआ है और वीडियो वायरल हो जाती है, उस पर भी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी कुछ नहीं बोलते हैं। क्यों वो कुछ नहीं बोलते हैं? जिस तरीके से स्मृति ईरानी जो है महिला बाल विकास मंत्री जो कार्यालय संभाल रही हैं, उन पे सवाल उठता है कि महिलाओं की सुरक्षा में क्यों चूक हो जाती है। हमेशा जो स्मृति ईरानी तमाम पोस्ट एक्स जो Twiter पे करती रहती हैं, क्यों नहीं बोली वो महिला बाल विकास मंत्रालय के जो आ, मंत्री है, जो स्मृति ईरानी ये जो चीज संभाल रही हैं, महिलाओं के ऊपर क्यों ट्वीट नहीं किया गया? जिस तरीके से टीवी पत्रकार तमाम खबरें दिखा देते हैं, गोदी मीडिया जिन्हें कहा जाता है, वो ये खबर क्यों नहीं दिखा रहे हैं? किस तरीके से जो अंजना ओम कश्यप कब करेंगे हल्ला बोल, और किस तरीके से अमी अमीश देवगन कब करेंगे आर पार, और ब्लैक एंड व्हाइट के सुधीर चौधरी कब करेंगे ब्लैक एंड व्हाइट। सवाल यही उठ रहा है कि गोदी मीडिया क्यों ये खबरें नहीं दिखा रही हैं? आपको ये खबरें सोशल मीडिया पे ही नजर आएंगी, क्योंकि सवाल उठाने वाले सोशल मीडिया ही है। सत्ता पर बैठी है भाजपा सरकार, कब तक चुप रहेगी महिलाओं के लिए? जब चुनाव नजदीक आते हैं तो यही सरकार तमाम चीजें देखने लग जाती है। जिस तरीके से जो महिला पहलवान के साथ हुआ, अब जाके जो जो मंत्रालय था, नया जो मंत्रालय था उसको बंद कर दिया गया। ब्रजभूषण का साथी तो कुश्ती अध्यक्ष बना था, अब जाके उसको निलंबित कर दिया गया है। जब चुनाव नजदीक आते हैं तभी सरकार ये सब कदम क्यों उठाती है? क्यों इतनी देर लगती है सरकार को न्याय दिलाने में महिलाओं को, किसानों को, जो तमाम सड़कों पर बैठे हुए नजर आते हैं? लेकिन इस जो भाजपा सरकार है, इस जो सत्ता पे बैठी हुई सरकार है, इसको कोई फर्क नहीं पड़ता है इन सब चीज़ों से। ये जो घटना हुई है दो महीने पहले की जो घटना है, गैंग रेप जो किया गया है, भाजपा के IT cell में काम करने वाले इन तीन आरोपियों ने जो गैंग रेप किया है, इसमें AKHILESH YADAV लिखते हैं, ये है भाजपा के दिग्गज नेताओं की छत्रछाया में सरेआम पनपते और घूमते भाजपाइयों की वो नई फसल जिनकी तथाकथित जीरो टॉलरेंस सरकार में दिखावटी तलाश जारी है। सूचना थी भाजपा के सर्वोच्च नेताओं से अभयदान प्राप्त हुए भाजपाई, जिन पर बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में बीएचयू में एक छात्रा के साथ अभद्रता की सीमाएं पार करने का आरोप है। क्या नारी के सम्मान से खिलवाड़ करने वाला भाजपा को खुली छूट जारी रहेगी? जिस तरीके से यही बताया जा रहा है कि जब भी महिलाओं के साथ इस तरीके का नरसंहार होता है, महिलाओं के साथ किस तरीके से रेप किया जाता है, उसके बाद भी भाजपा सरकार उन पर कोई कार्रवाई नहीं करती है। लेकिन जब वो चुनाव नजदीक आते हैं तभी वो उनको क्यों पकड़ लेती है? फिर इसी चीज पे रवीश कुमार लिखते हैं, मेरा एक प्रश्न है, निरंतर धर्म और राष्ट्रवाद की राजनीति में डूबे इन युवकों में जरा भी बदलाव नहीं आया। अपराधी तो कोई भी हो सकता है, मगर भाजपा और संघ चरित्र पर बहुत जोर देते हैं। ये तीनों इनके संगठन के हैं।
दस साल से तो होंगे ही। क्या इन तीनों का चरित्र यही बन सका कि ये कथित रूप से बंदूक की नोक पर बलात्कार कर रहे थे? तीनों आरोपी की तस्वीर प्रधानमंत्री MODI, मुख्यमंत्री योगी और बीजेपी अध्यक्ष नड्डा के साथ है। इनमें से IT cell का प्रमुख है। तीनों के व्यवहार का मनोवैज्ञानिक अध्ययन करना चाहिए। इनके घरों पर बुलडोजर चलाने के आंदोलन का नेतृत्व कौन करेगा? स्मृति ईरानी जी, MODI जी के साथ जघन्य अपराध में पकड़े गए युवक की तस्वीर है। सारे चैनलों पर इस तस्वीर के साथ कवरेज हो रहा होगा ना? इस तरीके से सवाल उठा रहे हैं रवीश कुमार, स्मृति ईरानी पर सवाल उठा रहे हैं, प्रधानमंत्री MODI जी पर सवाल उठा रहे हैं और सवाल ये उठ रहा है कि कब चलेगा उनका बुलडोजर? क्या उनके पास ईंधन खत्म हो गया जो बुलडोजर नहीं चला पा रहे हैं? जीरो टॉलरेंस वाली सरकार बुलडोजर कब चलाएगी? तमाम चीज़ें जो नजर आती है उस चीज़ों पर तो बुलडोजर चल जाता है, लेकिन ये जो आरोपी हैं, ये जो अब जाके गिरफ्तार हुए हैं, इन पे तब कार्रवाई क्यों नहीं की गई जब महिला ने पाँच दिन बाद ही ये बता दिया था कि और आरोपियों को पहचान लिया था, तब क्यों नहीं कार्रवाई की गई? जो गोदी मीडिया है, नेशनल मीडिया है, वो क्यों नहीं दिखाती है ये खबर? क्योंकि वो बीजेपी की मीडिया है, बीजेपी के हाथों से बिक चुकी है। और ये सोशल मीडिया ही सवाल उठा रही है कि सत्ता पे बैठे ये भाजपा सरकार कब करेगी महिलाओं के साथ न्याय, कब देगी उनको आरक्षण? दो हज़ार उनतीस में कहा है कि आरक्षण मिलेगा, लेकिन वही महिलाओं के साथ असुरक्षा का व्यवहार किया जाता है, किस तरीके से गैंग रेप किया जाता है, और जो हमेशा गैंग रेप करने वाला बीजेपी का साथी ही क्यों निकलता है, बीजेपी से जुड़ा हुआ ही क्यों निकलता है? प्रधानमंत्री के संसदीय क्षेत्र में ऐसा हो रहा है तो प्रधानमंत्री क्या कर रहे हैं? यूपी में भी घटना घटी है, यूपी में भी घटना सामने आती रहती है, तो जो योगी सरकार है वो क्या कर रही है? तमाम ये सरकारें जो भाजपा सरकार है सत्ता पर बैठी हुई है पर महिलाओं के लिए कुछ नहीं कर रही हैं। वही स्मृति ईरानी पे भी तमाम सवाल उठ रहे हैं कि जो बाल विकास मंत्रालय की जो ये मंत्री हैं स्मृति ईरानी, ये कब सवाल उठाएंगी? संसद में हुए फ्लाइंग किस पर तो उन्होंने सवाल उठा दिया, लेकिन महिलाओं के साथ हुए गैंग रेप पर सवाल नहीं उठाया। पहलवानों के लिए जो हुआ, महिला पहलवान के साथ जो हुआ उस पर सवाल नहीं उठाया। तमाम पहलवान महिलाएं जो हैं JANTAR MANTAR पर बैठ रही, धरना काफी महीनों तक चला, तब सवाल नहीं उठाया, लेकिन एक फ्लाइंग किस को लेके इतना बवाल मचा दिया था और राहुल गांधी पे भी सवाल उठा रही थी। लेकिन अगर वही ये जो तीन आरोपी हैं भाजपा के IT cell में काम करते थे, तो इनको दो महीने तक रोका गया और दो महीने बाद इनको गिरफ्तार किया गया। लेकिन वहीं अगर ये कांग्रेसी के आरोपी होते तो वहीं पूरी सत्ता पर ही सवाल उठ जाता, CONGRESS पार्टी को ही क्या पता ये लोग निलंबित कर देते। और तमाम जो सांसद में जो घटना हुई है उसके बाद जो तमाम सांसद सांसदियों को जो निलंबित कर दिया गया है कि सवाल पूछने तक पे उनको निलंबित कर दिया जाएगा, क्योंकि MODI सरकार से जो भी सवाल पूछता है वो उसको निलंबित कर दिया जाता है, क्योंकि MODI के पास, हमारे प्रधानमंत्री MODI जी के पास जवाब ही नहीं है देने के लिए, तभी वो सबको निलंबित कर दी जाती है। और साथ ही साथ सवाल यही उठता है कि जो भाजपा सरकार है वो इतनी देर क्यों लगाती है महिलाओं को न्याय देने में? क्या ये सब राजनीतिक जुमला है क्योंकि तमाम जो ज़मीनी हकीकत हम आपको बता रहे हैं कि जो तमाम लोग हैं, जनता, वो यही सवाल पूछते हैं कि चुनाव आते ही वो सभी चीज़ों पे इतना ध्यान क्यों देने लग जाती है, चाहे वो महिला पहलवान की बात हो, चाहे वो किसानों की बात हो, चाहे वो महिला सुरक्षा की बात हो, तमाम इन्हीं सब चीज़ों के लिए वो अब जाके कदम उठाएगी ताकि वोट बैंक उनके हाथ में आ सके। तो इस पूरी बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया ज़रूर दीजिएगा।